नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे YouTube channel पर बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, चेहरे की खूबसूरती में चार चांद लगा देने के लिए बाल घने व मोटे होना बहुत ही ज़रूरी होता है। आइए हम आपको इसी विषय में उपाय बताएंगे। इसके जरिए आप 100% बिना किसी नुकसान के बालों को घना, लंबा, मोटा कर सकेंगे। एक बार अंग्रेजी दवा आपको नुकसान पहुंचा सकती है, लेकिन यह उपाय आपको कोई भी नुकसान नहीं करेंगे। यह एक दवा के रूप में ही काम करेंगे। ज़्यादातर लोग बालों के लिए बाजारू चीज़ों का इस्तेमाल करते हैं, जो कि बालों को कई साइड इफेक्ट भी करते हैं। हम बड़े अंधे हैं क्योंकि हमारे पास आयुर्वेद जैसा ग्रंथ है जिसमें हर रोग का इलाज पाया जा सकता है, लेकिन फिर भी हम इन अंग्रेजी चीज़ों का इस्तेमाल करते हैं। ये हमारी सबसे बड़ी मूर्खता है। तो दोस्तों, आज मैं आपको एक ऐसा घरेलू नुस्खा बताने आ रहा हूँ। यह नुस्खा आपके बालों की ग्रोथ को काफ़ी तेज़ी से बढ़ाएगा, साथ ही आपके बालों को घना, मोटा, लंबा भी बनाएगा। दोस्तों, इसके लिए आपको सबसे पहले यहाँ पर जरूरत होगी एक Shampoo की। आपको एक अपना डेली यूज वाला Shampoo लेना दोस्तों। जैसे कि आप मेरे पास देख रहे हैं, मैंने यहाँ पर क्लिनिक प्लस Shampoo लिया हुआ दोस्तों। आपको एक Shampoo लेना है और इसे काट के जो आपको इसमें एक खाली कटोरी में ऐड कर देना है। इस तरीके से दोस्तों आपको अपना फेवरेट वाला Shampoo ले लेना है। अब आपको इसमें अगली चीज़ जो लेनी है वो है दोस्तों एलोवेरा जेल। आपको दोस्तों एक फ्रेश एलोवेरा जेल की पत्ती लेनी है और इस पत्ती में से आपको सबसे पहले एक चाकू की मदद से इनके कांटों को जो है निकाल देना है। इस तरीके से दोस्तों इसके कांटों को निकालकर आपको इसे बीच में से इस तरीके से जो काट लेना है। इस तरीके से काटने के बाद में दोस्तों आपको जो है इसका जेल इस Shampoo में ऐड करना है। आपको यहाँ पर कम से कम दो चम्मच के बराबर एलोवेरा का जेल इसमें ऐड कर लेना है दोस्तों। तो दोस्तों इस तरीके से आपको दो चम्मच एलोवेरा का जेल इसमें निकाल लेना है। दोस्तों एलोवेरा से बालों को बढ़ने में मदद मिलती है। एलोवेरा के इस्तेमाल से डैंड्रफ कम होता है। एलोवेरा बालों में नमी बरकरार रखता है। एलोवेरा बालों को फिर से उगाने में सहायक होता है। बालों में होने वाली खुजली को कम करता है। बालों की चिपचिपाहट को दूर करता है। एलोवेरा में विटामिन ई, सी और ई काफी मात्रा में पाए जाते हैं। ये सभी हेल्दी सेल्स ग्रोथ को प्रमोट करते हैं और बालों को चमकदार बनाते हैं। इसमें मौजूद विटामिन बी ट्वेल्व और फॉलिक एसिड बालों को गिरने से रोकने में मददगार होते हैं। अब इसमें आपको अगली चीज जो लेनी है वो है दोस्तों चीनी का पाउडर। आपको दोस्तों चीनी का पाउडर लेना है। आपको क्या करना है, चीनी को पीसकर इसको पाउडर बना लेना है। इस तरीके से आपका चीनी का पाउडर बनकर तैयार हो जाएगा। आपको यहाँ पर आधा चम्मच के बराबर इसमें चीनी का पाउडर ऐड कर देना है। दोस्तों, चीनी का पाउडर हमने यहाँ पर इसलिए इसमें लिया है क्योंकि ये हमारे बालों की जड़ों के ब्लड सर्कुलेशन को बढ़ाता है, जिससे हमारे बालों की ग्रोथ बढ़ती है। साथ ही चीनी हमारे बालों की जड़ों को पोषण देती है, जिससे हमारे बाल झड़ना बंद हो जाते हैं और ये हमारे बालों की जड़ों को काफ़ी तेज़ी से मजबूत बनाती है। आपको इन तीनों चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेना दोस्तों। इस तरीके से दोस्तों ये आपका मिक्स हो जाएगा। आप देख सकते हैं तीनों चीज़ें आपकी अच्छे से इसमें मिक्स हो चुकी है। दोस्तों, अब इसे लगाने का तरीका वो ये है, आप जो नहाने से 15-20 मिनट पहले इसे अपने बालों की जड़ों में इसकी अच्छे से मालिश करें। कम से कम आपको पाँच मिनट तक अपने बालों की जड़ों में इसकी मालिश करनी है। वो भी दोस्तों आपको हल्के हाथों से करनी है, आपको ज़्यादा तेज तेज से रगड़ना नहीं है। जैसे ही आपके बालों में झाग होना स्टार्ट हो जाएंगे दोस्तों, फिर आपको क्या करना है, आपको अपने बालों को एक साथ बांध कर पंद्रह मिनट के लिए छोड़ देना है। पंद्रह मिनट बाद आप पानी से अपने बालों को धोकर साफ कर लें। दोस्तों, इस उपाय को आप हफ्ते में सिर्फ एक बार करें। एक बार के इस्तेमाल से आपको काफ़ी अच्छा इसका रिजल्ट देखने को मिलेगा। आपके बालों की ग्रोथ काफ़ी तेज़ी से बढ़ने लगेगी, आपके बाल पहले से ज़्यादा काफ़ी मोटे और लंबे हो जाएंगे। तो दोस्तों, ये था मेरा आज का वीडियो। आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों से शेयर करें, वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि नई नई वीडियो, नई नई जानकारी आप तक पहुंचती रहे। मैं आपके लिए फिर लाऊंगा कुछ ऐसा वीडियो। तब तक के लिए दोस्तों बाय बाय।